नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में बिना किसी एडवर्टीजमेंट के पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। Study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से मॉड्यूल नंबर सिक्स करेंगे यहाँ पर वीडियो फॉर्म में इंग्लिश मीडियम का। हमारा पेड ग्रुप का मॉड्यूल ज्वाइन करने के लिए आप इन गिवन नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके अधिक जानकारी गैदर कर सकते हैं और हमारे PAID MODULE को ज्वाइन कर सकते हैं। पेड मेंबर्स अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आपके पेड ग्रुप में क्विज की लिंक भेजी गई होगी मॉड्यूल नंबर सिक्स और जितने आगे मॉड्यूल आएंगे उन सभी की पेड क्विज भी कराई जाएगी, तो उसको भी लगातार अटेम्प्ट करते रहें। अब यहाँ पर एनवायरनमेंट से शुरू कर रहे हैं तो इकोसिस्टम यहाँ पर है सबसे पहले। तो हम जानते हैं कि विभिन्न तरह की ऑर्गेनिज्म एक कम्युनिटी बना करके रह, साथ में रहते हैं और एक दूसरे से इंटरेक्ट करने का काम करते हैं। इवन इसमें ह्यूमन बींग्स भी शामिल हैं। तो जो हम अपने आसपास एक फिजिकल इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं जिसमें आपस में इंटरेक्ट करते हैं, वो एक इकोलॉजिकल यूनिट होता है और उसी को हम लोग इकोसिस्टम बोलते हैं। इकोसिस्टम टर्म दिया था ए जी टेंसले ने 1935 में। एक फंक्शनल यूनिट है, ध्यान रखना है। इकोसिस्टम एनवायरनमेंट में जो बेसिक अंतर है उसके लिए मैंने अलग से आपको वीडियो दिया होगा पेड ग्रुप में, फिर भी यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं एक बार फिर से। जब भी मैंने कहा था कि जब भी आप टर्म इन्वायरमेंट पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में एक एनालॉजी आनी चाहिए इन सराउंडिंग की। जो भी आप अपने, अपने आसपास देखेंगे वो आपका एनवायरनमेंट होगा और उन्हीं सराउंडिंग में जो फंक्शनल करेक्टरिस्टिक्स होंगे अगर उसको मिला दिया जाए सराउंडिंग प्लस फंक्शन, तो वो हो जाएगा आपका इकोसिस्टम। तो ये आपको ध्यान रखना है इकोसिस्टम में और एनवायरनमेंट में अंतर क्या है। तो surrounding plus function is equal to ecosystem. जैसा कि इसमें दिया भी हुआ है, ecosystem is known as the functional unit of nature. Ecosystem can be as small as a water droplet, एक बूंद के बराबर भी एक इकोसिस्टम का साइज हो सकता है, ठीक है, और एक बहुत बड़े बायोस्फीयर रिजर्व या फिर एक बहुत बड़े एरिया, बहुत बड़ा नेशनल पार्क भी एक इकोसिस्टम हो सकता है, ठीक है। तो साइज से आप इकोसिस्टम में कोई ऐसे डिफरेंस नहीं कर सकते हैं। जो भी एक फंक्शनल यूनिट होगा नेचर का, चाहे वो एक पानी की बूंद हो, चाहे एक बहुत बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व, वो दोनों ही एक इकोसिस्टम कहलाएंगे। अब यहाँ पे कुछ साइंटिस्ट के टर्म्स हैं, जैसे कार्ल मोबियस ने एक आइडिया दिया था इकोसिस्टम का, इसको बायो बायोकॉन बायोसिनोसिस कहा था इकोसिस्टम को कार्ल मोबियस ने। तो कार्ल मोबियस ने इकोसिस्टम के लिए क्या टर्म यूज़ किया है, बायोसिनोसिस, ध्यान रखिएगा। और फोर्ब्स ने क्या टर्म यूज़ किया इकोसिस्टम के लिए, माइक्रोकॉज्म। माइक्रोकॉज्म। इकोसिस्टम में आप कैटेगरीज दो बन सकती हैं, एक है टेरेस्ट्रियल और एक है एक्वेटिक, ठीक। टेरेस्ट्रियल में सारे जो ज़मीन में हमको सिस्टम देखने को मिलेंगे वो आ जाएंगे, और एक्वेटिक में सारी तरीके के मरीन इकोसिस्टम आ जाएंगे, जैसे कि लेक्स हो गया, पॉन्ड्स हो गया, सीज हो गया, ये सारे।
ओशियन हो गया। जो भी RO mains का पेपर हुआ था उसमें देखिए सवाल आया भी है कि कौन सा एक स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण नहीं है, ठीक है। तो सागरीय पारिस्थितिकी तंत्र जो मरीन है ये एक्वेटिक में आ जाएगा, ठीक है, ये टेरेस्ट्रियल में नहीं आता है, ये होता है एक्वेटिक में। ओशियन जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट इकोसिस्टम हो सकता है क्योंकि टोटल जो अर्थ का 97% भाग ये कवर कर लेता है। माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि टोटल हाइड्रोस्फीयर का आ, ये जो है 97% ही कवर कर लेता है अर्थ में सी वाटर के रूप में। और सी वाटर में सोडियम क्लोराइड जो है मोस्ट अबंडेंट सॉल्ट जो है पाया जाता है। बायोस्फीयर रिजर्व है, ये एक थिन लेयर होती है रॉक, वाटर, एयर और सॉइल की, और ये लार्जेस्ट इकोसिस्टम होता है जो कि अर्थ की क्वाटरनरी मेंटल में स्प्रेड होता है, ठीक है। मतलब अर्थ सरफेस पे जो आपको देखने को मिलता है सबसे बड़ा इकोसिस्टम वो होता है आपका बायोस्फीयर, ठीक है, बायोस्फीयर हो जाता है पूरा। यहाँ पे एक हायरार्की दी है, इससे हम बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, कुछ भी रटने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। जैसे कि एक इंडिविजुअल है, ठीक, इंडिविजुअल है ये, फिर ये यहाँ पे पॉपुलेशन है, यानी इसी इंडिविजुअल की फिर पॉपुलेशन देखने को मिलती है। जैसे एक बारहसिंगा दिखा रहे हैं या फिर कोई भी एक डियर हिरण आप मान सकते हैं, तो यहाँ पे तीन चार हिरण हो गए तो उनकी एक पॉपुलेशन हो गई। यहाँ पर तीन चार की जगह तीस चालीस या तीन चार हज़ार भी हो सकते हैं, ठीक। फिर उसके बाद कम्युनिटी तब बनती है जब तीन चार हज़ार हिरण भी हों, एक दो हज़ार बंदर भी हों, दो दो, दो तीन सौ खरगोश भी हों, मंकी भी हों सौ दो सौ, आउल भी हों यहाँ पे, और यहाँ पे एक नील गाय भी हो, तो ये एक पूरी कम्युनिटी हो गई। यानी कि एक ही तरह के इंडिविजुअल की पॉपुलेशन जो है कई सारी देखने को मिल रही है। तो ये अ, मतलब डिफरेंस हो गया पॉपुलेशन कम्युनिटी में। देन इसके बाद इकोसिस्टम ये पूरा बन जाता है जिसमें कम्युनिटी एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रही है, ठीक। फिर ये बायोम हो जाता है, बायोम हम पढ़ेंगे, जैसे कई सारे बायोम होते हैं, टाइगा, टुंड्रा, ये सब हम पढ़ेंगे। और बायोम के ऊपर जो हायरार्की बनती है वो होता है बायोस्फीयर। बायोस्फीयर एक बहुत बड़ा हम लोग कह सकते हैं इकोसिस्टम होता है। तो बायोस्फीयर, बायोस्फीयर जो है अर्थ की सरफेस पर पाया जाने वाला लार्जेस्ट इकोसिस्टम होता है। अब आ जाएंगे हम लोग कंपोनेंट्स पर। कंपोनेंट्स पर काफ़ी फोकस करिएगा क्योंकि इसमें पूछ लिया जाता है कौन सा यहाँ पर इनमें से एबायोटिक नहीं है, कौन सा बायोटिक नहीं है, पूछ लेते हैं कभी-कभी। तो यहाँ पे जैसे दिया हुआ है फिजिकल फैक्टर्स होते हैं, ठीक है, जो एबायोटिक में आते हैं। एबायोटिक में तीन तरह की चीज़ें आती हैं, फिजिकल फैक्टर्स, इनऑर्गेनिक फैक्टर्स, ठीक है, और ऑर्गेनिक फैक्टर्स, ठीक है। तो इसमें फिजिकल फैक्टर्स में आ जाएगा temperature, light, rainfall, humidity, pressure वगैरह। इकोसिस्टम में जितने भी होंगे फिजिकल फैक्टर्स होंगे इकोसिस्टम के। इनऑर्गेनिक फैक्टर्स में आ जाएंगे carbon dioxide, nitrogen, oxygen, phosphorus, जो भी है आपके मिनरल या फिर, अ, कंपाउंड्स अवेलेबल होंगे। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड और ह्यूमिक सब्सटेंसेस हो जाएंगे जिसमें कार्बन भी शामिल होगा, ठीक है। अल्कोहल आप ले लीजिए और ऑर्गेनिक एसिड्स आप ले लीजिए, सब यहाँ पे आ जाएंगे। तो इसके बाद क्या लिखा हुआ है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो हैं ये लिविंग सिस्टम के बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं एक तरीके से बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट के बीच एक हम लोग कह सकते हैं कनेक्टिंग लिंक का काम करते हैं। और ये ऑर्गेनिक कंपाउंड आता कहाँ से है? ये आता है बायोटिक कंपोनेंट से, यानी प्रोड्यूसर ही तो बनाता है आखिर ये ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक कंपाउंड प्रोड्यूसर बनाता है तो प्रोड्यूसर जो है बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट्स के बीच एक कनेक्टिंग लिंक का काम करता है। ये सेम क्वेश्चन आरओ के क्वेश्चन पेपर में प्रीवियस ईयर में पूछा भी जा चुका है। तो ये हो गया आपका ये ओवरव्यू दे दिया। अब इसमें अलग अलग इसको एक्सप्लेन किया जा रहा है कि जैसे फ़िज़िकल फैक्टर से लाइट है वो कैसे यहाँ पे असर करता है। तो एक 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 इकोसिस्टम में फ़िज़िकल फैक्टर्स कौन कौन से होंगे यहाँ पे नीचे दर्शाया जा रहा है और यहाँ पर हम जो इकोसिस्टम लेंगे वो यहाँ पे एक पॉन्ड इकोसिस्टम लेंगे। एक्वेटिक में एक पॉन्ड इकोसिस्टम के बारे में नीचे जितने भी फैक्टर लिखे हैं उनके बारे में बताया जाएगा, क्योंकि एक ही इकोसिस्टम को लेना है तभी आप एक बेहतर ओवरव्यू ले पाएँगे। अगर हम बार बार इकोसिस्टम बदलते रहेंगे तो उसके फिजिकल फैक्टर्स भी हो सकता है धीरे धीरे बदलते रहें। अगर हम यहाँ पर एक सिंपल एक्वेटिक इकोसिस्टम ले लें तो ये पॉन्ड इस तरीके से होगा, और थोड़ा अगर गहरा हम लोग ले लें तो इस तरीके का दिखेगा। और इन्हीं सब जोन्स के बारे में अभी हमको थोड़ा सा स्टडी करना है। कभी कभी पूछ लिया जाता है कि फोटिक जोन क्या है, बेंथिक जोन क्या है, पिलेगिक जोन क्या है, एफोटिक जोन क्या है और एबिस्मल क्या है। सोलर रेडिएशन जो है किसी भी इकोसिस्टम को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पर सभी प्रकार के इकोसिस्टम की बात हो रही है, एक्स वाई जेड कोई भी इकोसिस्टम हो उसमें सोलर रेडिएशन या फिर सन की एनर्जी जो है टोटल इकोसिस्टम को कंट्रोल करने का काम करती है। अगर आप यूपीपीएससी के योद्धा हैं तो आपको पता होगा कि 2016 का पेपर कैंसिल हुआ था, फिर 2016 का प्री दोबारा हुआ था और उसमें एक सवाल आया था, ultimate source of energy stored in fossil fuel is what. तो कोई भी एनर्जी जो है कहाँ से शुरुआत होती है, तो एनर्जी की शुरुआत चूंकि हम अर्थ में रहते हैं तो सन से ही शुरुआत होती है, ठीक है। वहीं यहाँ पे लिखा हुआ है driving force of ecosystem is what, पारिस्थितिकी तंत्र का प्रेरक बल क्या होता है, तो ऑब्वियसली सोलर एनर्जी ही होती है, सोलर एनर्जी से ही शुरुआत होती है। कितना भी टीम टाम कर लिया जाए, मान लीजिए कि आप खाना बनाने बैठे हैं, आप चाहे जितनी भी सामग्री ले आएँ, लेकिन जब तक आपके पास चूल्हा या अग्नि नहीं होगी तो सब बेकार हो जाता है। वैसे ही इकोसिस्टम में जब तक सौर ऊर्जा नहीं होगी इकोसिस्टम सस्टेन नहीं कर सकता, शुरुआत ही नहीं होगी एनर्जी फ्लो की। तो अब एक्वेटिक इकोसिस्टम है तो वो लाइट पेनिट्रेट करती है, यानी कि वाटर के अंदर जाती है लाइट, और ये ट्रांसपेरेंसी पर डिपेंड करता है, जितना वाटर ट्रांसपेरेंट होगा उतनी लाइट अंदर जा पाएगी। अमाउंट ऑफ डिजॉल्व और सस्पेंडेड पार्टिकल्स इन वाटर, अगर पार्टिकल्स ज़्यादा हैं वाटर में तो लाइट कम जा पाएगी, ठीक है, क्योंकि रिफ्रैक्शन हो जाता है और रिफ्लेक्शन भी हो जाता है। उसके बाद नंबर ऑफ प्लैंकटॉन, यानी कि प्लैंकटॉन अगर ज़्यादा है तो लाइट जाने में दिक्कत होगी, मतलब वाटर जितना कुल मिलाकर क्लियर होगा उतनी लाइट एंटर कर पाएगी इसमें। और लाइट जितनी पॉन्ड में एंटर करती है उसको डिवाइड किया जाता है यूफोटिक, मीजोफोटिक और एफोटिक जोन्स में। प्लेंटी ऑफ लाइट अवेलेबल होती है प्लांट्स और एनिमल्स को यूफोटिक जोन में, और एफोटिक जोन में कोई लाइट नहीं होती है। तो इसमें अगर हम देखें तो ये एफोटिक या फिर फोटिक जोन है, जहाँ पर प्लेंटी ऑफ लाइट अवेलेबल होगी, फिर पिलेगिक में कम होती है और फिर एफोटिक में बहुत कम लाइट होती है या फिर ना के बराबर होती है।
इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जैसे कि water, carbon, nitrogen, phosphorus, calcium, ये सब एलिमेंट के फॉर्म में जो है डिसॉल्व होते हैं। लोकेशन ऑफ पॉन्ड पे डिपेंड करता है, कहीं पर सल्फर ज़्यादा होगा, कहीं पर नाइट्रोजन, फास्फोरस, जहाँ पे जैसी पॉन्ड की लोकेशन होगी या फिर किसी भी वाटर बॉडी की लोकेशन होगी। इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जैसे सी ओ टू और ओ टू जो है वाटर में डिसॉल्व स्टेट में होते हैं। प्लांट्स एंड एनिमल्स होते हैं वाटर में, और ये डिपेंड करता है कि वाटर से उन्हें कितना जो एक्सचेंज ऑफ गैसेस मिल पा रहा है या फिर कितने इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स जो हैं प्लांट्स के ग्रो करने के लिए ज़रूरी जो है अवेलेबल है वहाँ पे। तो इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स जो जनरली बॉटम सेडिमेंट में अवेलेबल होते हैं, ठीक है, और स्मॉल फ्रैक्शन जो है डिजॉल्व स्टेट में भी अवेलेबल होता है जिस पर प्लांट ग्रो कर सकते हैं, प्लांट और एनिमल दोनों ही। ऑर्गेनिक कंपाउंड जो किसी एक्वेटिक इकोसिस्टम में देखने को मिलेंगे वो अमीनो एसिड और ह्यूमिक एसिड होते हैं, और डेड एनिमल्स और प्लांट्स के कुछ ब्रेकडाउन प्रोडक्ट्स होते हैं वो घुले हुए होते हैं पानी में ही। ये पार्टली डिजॉल्व होते हैं, पार्टली सस्पेंडेड स्टेट में होते हैं वाटर में ही। अब बायोटिक कंपोनेंट्स की बात कर लें तो प्रोड्यूसर्स होंगे, तो ग्रीन प्लांट्स जो हैं टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में भी और जो है मरीन इकोसिस्टम दोनों में ही होंगे प्रोड्यूसर के रूप में, ऑटोट्रॉफ्स के रूप में इनको माना जाता है। ये एब्जॉर्ब करते हैं वाटर, न्यूट्रिएंट्स सॉइल से एब्जॉर्ब करेंगे या तो घुले हुए पानी से न्यूट्रिशन लेंगे, और सोलर एनर्जी जो लाइट से मिल रही होगी उस प्रोसेस से प्रोड्यूस करेंगे। प्रोड्यूस क्या करते हैं, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस प्रोड्यूस करते हैं जो कि आगे आने वाले फूड चेन के लोगों में हेल्प करता है, जैसे कंज्यूमर्स को। हेट्रोट्रॉफ्स इनको कहा जाता है, ये फूड को कंज्यूम करते हैं जो कि ऑटोट्रॉफ्स बनाते हैं। ऑटोट्रॉफ्स के द्वारा बनाए, बनाए जाने वाला फूड जो कंज्यूम करते हैं फूड चेन में वही कहलाते हैं कंज्यूमर्स। तो फूड प्रेफरेंसेस के आधार पर इनको दो ग्रुप में डिवाइड किया जाता है। एक हर्बीवोरस होते हैं, ठीक है, जो जैसे कि काऊ, डियर और रैबिट वगैरह जो ग्रीन प्लांट्स को खाते हैं, उनका भक्षण करते हैं। कार्निवोरस होते हैं जो डायरेक्टली दूसरे एनिमल्स को खाते हैं, जैसे लॉयन, कैट, डॉग वगैरह दूसरे एनिमल्स को खा जाते हैं, अपने छोटे एनिमल्स को। ओमनीवोरस ऑर्गेनिज्म जो है ये फीड करते हैं दोनों पर, जैसे कि ह्यूमन, पिग्स और स्पैरो। ये कार्निवोरस भी होते हैं, हर्बीवोरस भी होते हैं, इस वजह से इनको ओमनीवोरस कहा जाता है। डीकम्पोजर्स को सेप्टोट्रॉफ्स कहा जाता है। मोस्टली बैक्टीरिया और फंजाई इस कैटेगरी में आते हैं जो कि डेड, डीकम्पोज्ड और, अ, पड़े हुए मैटर को यहाँ पे खाने का काम करते हैं, उनका भक्षण करते हैं। बैक्टीरिया फंजाई लग जाते हैं किसी भी सड़ी गली चीज़ पर, चाहे वो प्लांट से एसोसिएटेड हो चाहे एनिमल से एसोसिएटेड हो, आप जानते हैं। उन पर वो अपना एंजाइम सिक्रीट करते हैं उनकी बॉडी पर, जिससे डिकेइंग मैटर जो है कॉम्प्लेक्स से सिंपल सब्सटेंस में टूट जाता है, ठीक है। इसलिए इनको डेट्रिटस फीडर या डेट्रीवोरस भी बोलते हैं। और यहाँ पर रिसाइकलिंग का काम होता है इस इन डिकम्पोजर्स का। हम प्रोड्यूसर्स के बारे में अगर डिटेल में बात कर लें तो ये दो ग्रुप में जो है डिवाइड की जा सकते हैं। सबसे पहला floating micro organism and plant. तो ऑटोट्रॉफ्स हो चाहे हेट्रोट्रॉफ्स हो, दोनों दो फॉर्म में हो सकते हैं, एक तैरते हुए और एक रूटेड, यानी कि जो जड़ में होंगे नीचे जो है पानी के तल में सम, रूटेड होंगे या तो फ्लोट कर रहे होंगे। इनको फाइटोप्लैंक्टन बोला जाता है। Floating micro organism and plants, इन दोनों को बोला जाता है फाइटोप्लैंक्टन।
ये माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, मतलब आप अपनी नेकेड आइज से नहीं देख सकते हैं, इनको देखने के लिए विशिष्ट प्रकार के ग्लास का यूज़ करना होता है। और ये लेक में बहुत ज़्यादा होते हैं, कभी-कभी पूरी लेक ही ग्रीन पड़ जाती है, तो बहुत ज़्यादा अब जब एल्गी जम जाता है, डायटॉम्स, वोल्वोक्स, स्पाइरोजाइरा, यूलोथ्रिक्स, क्लैडोफोरा, जब ये अनगिनत करोड़ों अरबों की संख्या में पानी की सतह पर जम जाते हैं तो पानी पूरा का पूरा ग्रीन हो जाता है। इसको जो है एक टर्म भी दिया जाता है एल्गल ब्लूम। रूटेड प्लांट्स होते हैं, ये कंसेंट्रिक जोन्स में होते हैं, पेरीफेरी में यानी कि एकदम डीप लेयर में देखने को मिलेंगे, क्योंकि जड़ जो है ऑब्वियसली जो है मिट्टी से या सरफेस से ही जुड़ेगी, जड़ जो है फ्लोट नहीं करती है इनकी। तो डिस्टिंक्ट एक्वेटिक जोन्स होते हैं, डेप्थ में होते हैं काफ़ी, जैसे कि एक इमरजेंट वेजिटेशन होता है जो कि मतलब समुद्र तल के पास पाया जाता है, मतलब समुद्री किनारे के पास पाया जाता है, जैसे कि टाइफा, बलरशस, सगटेरिया। और कुछ रूटेड वेजिटेशन होता है जिनकी लीव्स फ्लोट करती हैं, जैसे निम्फिया। फिर उसके बाद कुछ सबमर्जेंट वेजिटेशन होता है जो कि एकदम बहुत नीचे होता है, ये पॉन्ड वीड्स होती हैं जैसे Hydrilla, Ruppia, musk grass. Aquatic ecosystem में कुछ कंज्यूमर्स या फिर हेट्रोट्रॉफ्स एनिमल्स जो होते हैं जो डायरेक्टली जो है ऑटोट्रॉफ्स पर फीड करते हैं, जैसे कि जू प्लैंकटॉन्स हैं, ये फ्लोटिंग एनिमल्स होते हैं। इनके एग्जाम्पल दिया हुआ है साइक्लॉप्स और साइप्रिस। नेक्टॉन्स जो होते हैं जो कि स्विम कर सकते हैं और नेविगेट कर सकते हैं अपने व्हील पर, नेक्टॉन्स में फिश वगैरह आ जाती हैं, ठीक। और बेंथिक एनिमल्स क्या होते हैं जो बॉटम ड्वेलर्स होते हैं, जैसे कि बीटल्स, माइट्स, मोलस्क और क्रस्टेशियन, क्रस्टेशियन जो बिल्कुल समुद्र की या फिर मतलब किसी भी वाटर बॉडी की तली पर देखने को मिलते हैं, उसके नितल में, ठीक है। ये होते हैं बेंथिक एनिमल्स। ये हमारे एक एग्जाम में आ भी चुका है कि बेंथिक एनिमल्स या बेंथोस जो है ये कहाँ पे मिलते हैं, एकदम समुद्र के तल पर या फिर किसी भी वाटर बॉडी के तल पर। फिर डिकम्पोजर्स जो एक्वेटिक इकोसिस्टम में पूरे पॉन्ड में देखने को मिलते हैं, या तो सेडिमेंट में मिलेंगे या तो पानी में तैरते हुए ही बैक्टीरिया फंजाई के फॉर्म में, राइजोपस, पेंसिलियम, कर्वुलेरिया, क्लैडोस्पोरियम, कई तरह के फंजाई हो सकते हैं। ये लर्न करने की ज़रूरत नहीं है स्पेसिफिकली। अब इकोसिस्टम में कई सारे कॉम्प्लेक्स फंक्शंस परफॉर्म किए जाते हैं जिनके बारे में हम आगे स्टडी करेंगे, जैसे कि energy flow through food chain, food chain से एनर्जी फ्लो होता है, अब कैसे फ्लो होता है ये आगे पढ़ेंगे हम लोग, कितना फ्लो होता है आगे पढ़ेंगे। न्यूट्रिएंट साइकिल होती है, इसमें कई तरह की बायोजियोकेमिकल साइकिल हमको पढ़नी पड़ेगी, जैसे कि वाटर साइकिल, ठीक है, आपकी नाइट्रोजन साइकिल, कार्बन साइकिल, बहुत सारी यहाँ पे साइकिल्स हमको पढ़नी पड़ती हैं। इसके बाद इकोलॉजिकल सक्सेशन भी हमको पढ़ना है, इकोलॉजिकल डेवलपमेंट भी कहते हैं इसको। होम्योस्टेसिस ये एक फीडबैक कंट्रोल मैकेनिज्म होता है जिसके द्वारा इकोसिस्टम चेंज को रेजिस्ट करता है, ठीक है, इकोसिस्टम अपने एनवायरनमेंट में चेंज नहीं होने देता है, इसी को होम्योस्टेसिस बोलते हैं। एक कॉन्सेप्ट अभी आपको ऊपर बताना रह गया है, एक क्लोज्ड और ओपन इकोसिस्टम का। क्लोज्ड और ओपन इकोसिस्टम में फ़र्क क्या होता है इसको समझेंगे। क्लोज्ड इकोसिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें एनर्जी का, एनर्जी का और मैटर का फ्लो नहीं होता है, ठीक है। बाहर से ना एनर्जी इसमें जाएगी ना ही मैटर यहाँ पे एक्सचेंज होगा। Exchange of energy and matter is restricted, तो ये होता है क्लोज्ड, ठीक। और कोई ऐसा इकोसिस्टम जैसे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं, यहाँ पे एनर्जी भी एक्सचेंज होगी और मैटर भी एक्सचेंज हो सकता है। RO mains के 2017 पेपर में कठिन सवाल आया था इकोसिस्टम और क्लोज्ड और ओपन के संबंध में। Biosphere is biosphere is an example of open system, ठीक। और रीजन इसका दिया हुआ, there can not be reinvestment of new substances in biosphere but there is no restriction on investment and exit of energy. Biosphere जो है या फिर अर्थ हम ले लें, अगर अर्थ आ जाता बायोस्फीयर की जगह, बायोस्फीयर या फिर अर्थ एक ओपन सिस्टम है एनर्जी के टर्म्स में और एक क्लोज्ड सिस्टम है, क्लोज सिस्टम है मैटर के टर्म्स में। ये दोनों बातें आप रट लीजिएगा। Closed in terms of exchange of matter but open in terms of exchange of energy. तो हम लोग कह सकते हैं कि ओपन है एटलीस्ट एनर्जी के टर्म्स में तो है, और कह रहे हैं कि मैटर जो एक्सचेंज नहीं हो सकता, एनर्जी एक्सचेंज हो सकती है, इस वजह से हमारा उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। ए और आर दोनों सही है और ए जो है मतलब आर जो है ए की सही व्याख्या है, तो इसमें उत्तर हो जाएगा हमारा ए, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। इंडियन आर्ट एंड कल्चर में कुछ म्यूजिक के घराना हमको देखने हैं, जैसे ग्वालियर घराना है, इसका ओरिजिन हुआ था नाथन पीर बख्श के द्वारा और ये फेमस हुआ था ख्याल से, इसको मतलब ख्याल का फेमस घराना कहा जाता है, और लखनऊ घराने से डिसेंड हुआ है ग्वालियर घराना। इसके कुछ कलाकार हैं हमको देखना है, जैसे हद्दू खान, हस्सू खान, नत्थू खान, गुलाम रसूल, मेहदी खान, पंडित दीक्षित, पंडित बालगुरु, बालकृष्ण बुआ, इच्छा इच्छा कलंजीकर ये हैं, विष्णु पालुस्कर हैं, बन्ने खान पंजाबी हैं, इनायत हुसैन खान है, ये सब एसोसिएटेड हैं ग्वालियर घराने से। आगरा घराने से एसोसिएटेड हैं यहाँ पर ध्रुपद और धमार सिंगर्स आपको बेसिकली देखने को मिलते हैं इस घराने में। तो ये है हाजी सुजान खान, अलख दास के पुत्र थे ये। हाजी सुजान खान जो है ये एक्सपर्ट माने जाते हैं ध्रुपद धमार स्टाइल में। गुलाम अब्बास खान, कल्याण खान और उस्ताद फैयाज खान इंपॉर्टेंट कलाकार हैं आगरा घराने के। दिल्ली घराने के कलाकार हैं मोहम्मद शाह रंगीला और नियामत खान, फिरोज़ खान, अदारंग सदारंग हम लोग कह सकते हैं। तनरस खान, मियाँ अल्लाह बख्श, उमर खान, नन्हे खान, संगी खान, सम्मान खान, बुंदू खान और उस्ताद चंद खान। इसके बाद किराना घराना में अगर हम देखें तो बिनकर उस्ताद बंदे अली खान, बहेरे वहीद खान, उस्ताद अब्दुल करीम, उस्ताद हैदर खान, हीराबाई बरोडकर, सुरेश बाबू माने, रोशन आरा बेगम, उस्ताद रजब खान, पंडित सवाई गंधर्व, गंगूबाई हंगल और पंडित वासवराज राजगुरु, श्रीकांत देशपांडे, पंडित भीमसेन जोशी, उस्ताद आमिर खान, प्रभा अत्री, नायक गोयल, अब्दुल वाहिद खान, ये सब किराना घराना से एसोसिएटेड कलाकार हैं।
अल्लादिया खान घराना जो है इसमें अल्लादिया खान, केसरबाई केरकर, मोधुबाई कुर्दीकर और शंकर राव सराणिक और किशोरी अमोनकर, ये सब आ जाएंगे। जयपुर घराने में आ जाएंगे सवाल खान, रजब खान और मुश-, मुशर्रफ खान, मुहासिन खान, जमालुद्दीन खान, अब्दुल अजीज़ खान, अली बख्श खान और बड़े फतेह खान, ये जो इम्पोर्टेंट एक्सपोनेंट हैं ये कहाँ के हैं? पटियाला घराने के। बड़े गुलाम अली खान साहब भी पटियाला घराना से एसोसिएटेड है। बनारस घराना से एसोसिएटेड, अ, कौन कौन है? पंडित राजन साजन मिश्रा, श्रीमती गिरजा देवी। और बनारस घराना जो है एक ऐसा घराना है जिसमें, अ, ख्याल, टप्पा, ठुमरी, ध्रुपद, धमार, तराने ये सब जो है पाए जाते हैं। पन्नालाल मिश्रा, छन-, अ, छन्नू मिश्रा, गुरु प्रसाद, सितार देवी, किशन महाराज, गुड़ई महाराज, समता प्रसाद मिश्रा इनका असली नाम है गुड़ई महाराज का, मोतीबाई रसूलन बाई सिद्धेश्वरी, ये सब जो है बनारस घराना से एसोसिएटेड हैं। भिंडी बाजार घराने से एसोसिएटेड हैं छज्जू खान, नाजिर खान, खादिस हुसैन खान, ये सब एसोसिएटेड हैं। इसके बाद पपेट फॉर्म इंडिया में अगर हम देखें तो इसमें इंट्रोडक्शन ये है कि वर्ल्ड पपेट डे मनाया जाता है हर साल 21 मार्च को। अर्लीस्ट रेफरेंस जो हमको पपेट्री का मिलता है वो तमिल स्क्रिप्चर सिलप्पदिकारम में मिलता है। और पपेट्री के अलग-अलग स्टाइल्स होते हैं, जैसे कि स्ट्रिंग पपेट होता है, शैडो पपेट होता है। स्ट्रिंग पपेट के प्रकार हैं जैसे कठपुतली, ये राजस्थान में, अ, की कला है। कुंडेही, ये स्ट्रिंग पपेट की कला ओड-, ओडिशा की है। गोम्बेट्टा, ये कर्नाटक की कला है स्ट्रिंग पपेट की। बोम्मलत्तम, ये तमिलनाडु में स्ट्रिंग पपेट की कला है। शैडो पपेट में तोगालू गोम्बेट्टा कर्नाटक की कला। थोगुलू बोम्मलता, ये आंध्र प्रदेश की, अ, पपेट्री है शैडो पपेट। और रावण छाया, ये ओडिशा की है। रॉड पपेट में पुतुल नाच, ये वेस्ट बंगाल से, और यमपुरी बिहार से। ग्लव पपेट है यहाँ पे, अ, पुआ कोतु, इसको कहते हैं केरल में। मेजर ट्राइबल डांस अगर हम देखें तो सरहुल डांस जो है परफॉर्म किया जाता है, अ, संथाल, मुंडा और उरांव ट्राइब्स के द्वारा छोटा नागपुर रीजन और छत्तीसगढ़ में। चरकुला नृत्य जो है ये फेमस है ब्रज रीजन में उत्तर प्रदेश में, ठीक। और कीर्तन और जात्रा ये जो है ओल्डेस्ट फोक डांस है वेस्ट बंगाल का। लांगी डांस ये ब-, अ, बंजारा ट्राइब्स जो होती है मध्य प्रदेश की फुल मून डे में परफॉर्म करते हैं और गॉडेस काली की वर्शिप के समय परफॉर्म किया जाता है। बिहू नृत्य जो है असम में परफॉर्म किया जाता है और कछारी और खासी ट्राइब्स जो है असम में वो परफॉर्म करती हैं। और तीन इसके फॉर्म होते हैं, एक बोहाग बिहू, माघ बिहू और बैशाख बिहू। नवरानी डांस जो है ये गोंड ट्राइब द्वारा किया जाता है। जादूर डांस जो है परफॉर्म किया जाता है भूमिया ट्राइब द्वारा। सुआ डांस से परफॉर्म किया जाता है बैगा ट्राइब के द्वारा जो कि मध्य प्रदेश में होता है। साइला डांस ये होता है बैगा ट्राइब के द्वारा मध्य प्रदेश में। मुद्रिका डांस से परफॉर्म किया जाता है उरांव ट्राइब के द्वारा उड़ीसा में। कर्मा और कोल नृत्य ये गोंड और कोल ट्राइब्स करती हैं। घुरमा डांस से परफॉर्म किया जाता है घोड़ा और सावा ट्राइब्स के द्वारा।
और ढकलाई डांस से परफॉर्म किया जाता है सौरा बी, बीजाल कूडा और नीडो ट्राइब्स के द्वारा। ये मिलिट्री टाइप डांस है सरहुल, ये उरांव ट्राइब करती है छोटा नागपुर में। और कोसाब कोसद साब्दी डांस ये भुइयाँ गोंड और गोंड ट्राइब करती है ओडिशा में। बोढ़ा और ढाल डांस ये परफॉर्म किया जाता है आसाम की नागा ट्राइब के द्वारा। काथी और बाउल ये मेजर डांस है बैकवर्ड कास्ट जो करती है वेस्ट बंगाल में। बाउल काफ़ी फेमस नृत्य है कहाँ का? वेस्ट बंगाल का। अब यहाँ पर इंडियन फिल्म्स के बारे में फर्स्ट फिल्म्स देखें किस किस भाषा की फिल्म जो है फर्स्ट फिल्म थी। जैसे मदर इंडिया जो है उन्नीस सौ सत्तावन में आई थी, डायरेक्टर इसके महबूब खान थे। First Indian film to go to Oscar, ये ध्यान रखना है आपको। किसान कन्हैया, किसन किसान कन्या किसान कन्या, ये मोती बी गिदवानी इसके डायरेक्टर है। India first indigenous colour film थी। साइरंध्री अगर हम देखें तो वी शांताराम की इंडिया फर्स्ट कलर फिल्म जो कि जर्मनी में प्रोसेस की गई थी। आलम आरा की बात करें 1931 में इसके डायरेक्टर आर्देशिर थे और इंडिया फर्स्ट साउंड फिल्म थी। अबदाना ये फर्स्ट सिंधी फिल्म थी। मतंगी ये फर्स्ट मणिपुरी फिल्म। गंगा मैया तोहे पियार तो तोहे पियारी चढ़ाईबो ये फर्स्ट भोजपुरी फिल्म थी। नजराना ये फर्स्ट राजस्थानी फिल्म। मोगाचो अनवड्डो ये फर्स्ट कोंकणी फिल्म। सीता विवाह ये फर्स्ट उड़िया फिल्म। जोय मोती ये फर्स्ट असमीज फिल्म। शीला पिंड की कुड़ी ये फर्स्ट पंजाबी फिल्म। नरसिंह मेहता ये फर्स्ट गुजराती फिल्म। बिल व मंगल ये first silent Bengali film. Vigadha Kumaram ये फर्स्ट साइलेंट फिल्म मलयालम की। बालन जो है Malayalam first sound film. Sati Sulochana ये first Kannada film. Bhishma Pratigya first silent Telugu film और भक्त प्रहलाद ये first Telugu sound film. कीच कीचक वधम ये फर्स्ट साइलेंट तमिल फिल्म आई थी, ठीक है। उसके बाद ये जगवाल ये फर्स्ट गढ़वाली फिल्म थी और अन्ना धंगादी ये फर्स्ट तुलु लैंग्वेज फिल्म थी। एग्रीकल्चर में हम देखेंगे ऑयल सीड प्रोडक्शन के बारे में, तो पीनट क्रॉप जो है ये एक बैरियर होती है सॉइल इरोजन की, इस वजह से सॉइल इरोजन अफेक्टेड एरिया में इसको उगाया जाता है, ठीक। पीनट एक सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप होती है और इसमें प्रोसेस इस्तेमाल की जाती है पैगिंग, ठीक है, पैगिंग, इसको ध्यान रखिएगा। ऑयल केक जो पीनट का होता है इसमें seven to eight percent nitrogen, one point five percent phosphorus और वन पॉइंट थ्री परसेंट पोटाश होता है। 40 से 45 परसेंट हाई क्वालिटी प्रोटीन देखने को मिलता है सनफ्लावर केक में और ये एनिमल फीड के लिए इस्तेमाल इसीलिए किया जाता है। सनफ्लावर में ऑयल कंटेंट होता है 45 से 50 परसेंट। सनफ्लावर इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया था रशिया से ला करके उन्नीस सौ उनहत्तर में। ऑयल सीड क्रॉप के रूप में सोयाबीन जो है आया था यूएस से उन्नीस सौ अड़सठ में, ठीक। उसके बाद चौवन परसेंट लिनोलिक एसिड जो पाया जाता है वो सनफ्लावर ऑयल में पाया जाता है, इस वजह से ये हमारे कोलेस्ट्रॉल को शरीर से हटाने में हेल्प करता है जो हमारी आर्टरीज में जम जाता है। तो लिनोलिक एसिड एक सैचुरेटेड फैट है नहीं, ये बेसिकली एक अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है। अनसैचुरेटेड फैटी एसिड होने की वजह से ये हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है, इस वजह से सनफ्लावर ऑयल कंज्यूम करने के लिए डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं आजकल।
अदर ऑयल्स की बात कर लें तो मस्टर्ड ऑयल और रेपसीड में पाया जाता है एरूसिक एसिड, जो कि ह्यूमन हेल्थ के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। मस्टर्ड और राई में जो पंजेंसी देखने को मिलती है उसमें आइसोथायोसाइनेट नाम का एक कंपाउंड पाया जाता है, इस वजह से उसमें पंजेंसी देखने को मिलती है, मतलब अजीब सी जो महक आती है, झार आती है जिसको कहते हैं। क्रूसीफराई फैमिली के सभी जो मतलब मेंबर्स होते हैं, जैसे कि मस्टर्ड है, उसमें आइसोथा-, आइसोथायोसाइनेट पाया जाता है। ग्लाइकोसाइनोलेट जो पाया जाता है मस्टर्ड केक में, इस वजह से इसको ह्यूमन और एनिमल के खाने के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। मतलब मस्टर्ड केक जो है एनिमल्स को फीड के रूप में नहीं दिया जाता है क्योंकि इसमें ग्लाइकोसाइनोलेट पाया जाता है। कुछ ऐसी प्रजातियां डेवलप की गई हैं जैसे कि ब्रासिका जेंसिया, जिसमें ग्लाइकोसाइनोलेट की मात्रा कम की गई है। ठीक, लेटेस्ट जो मस्टर्ड स्पीसीज हैं जो डेवलप की गई हैं वो ये हैं, नंबर वाली स्पीसीज वैसे नहीं ध्यान रखनी होती है, स्पीसीज ध्यान रख सकते हैं मस्टर्ड की, जैसे वरुणा, पूसा बोल्ड, ठीक है, पूसा जयकिशन है, पीताम्बरी है, ये सब वैरायटी है कुछ लेटेस्ट मस्टर्ड की। सीसेम में पचास परसेंट ऑयल होता है और अट्ठारह से बीस परसेंट प्रोटीन होता है। फ्लैक्स सीड में तैंतीस से सैंतालीस परसेंट ऑयल होता है, छत्तीस परसेंट प्रोटीन होता है। आगे हम लोग बढ़ेंगे फाइब्रस क्रॉप के बारे में देखें तो इसमें आ जाते हैं कॉटन, जूट, फ्लक्स और नेचुरल सिल्क। चार मेजर फाइब्रस क्रॉप उगाई जाती हैं भारत भर में, बाकी सारी जो है मतलब खेत में उगाई जाती हैं। और ये मलबरी ट्री में ये सेरीकल्चर किया जाता है, किसका? सिल्क का। इसको सेरीकल्चर प्रोसेस बोलते हैं, जब मलबरी ट्री में सिल्क वॉर्म के ककून से इसको निकाला जाता है। आगे हम लोग बढ़ेंगे, कॉटन जो है मालवेशी कुल का एक पौधा होता है, ठीक, इसका नाम होता है गॉसिपियम। गॉसिपियम आर्बोरियम जो होता है ये इंडिजिनस कॉटन होता है। अमेरिकन कॉटन होता है गॉसिपियम हिरुस्टम और गॉसिपियम बारबडेंस होता है, इसको इजिप्शियन कॉटन बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, इजिप्शियन कॉटन। कॉटन को ग्रो करने के लिए हाई टेम्परेचर चाहिए होता है, लाइट रेन और इरिगेशन चाहिए होती है, 210 फ्रॉस्ट लेस डेज चाहिए होते हैं, मतलब पाला नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। और कॉटन एक खरीफ सीजन क्रॉप है, छः से आठ मंथ लेती है पूरी तरीके से पकने में और तैयार होने में। इंडिजिनस वैरायटी जो कॉटन की है इसको Indo China Indo China region में ओरिजिनेट किया गया था और अमेरिकन कॉटन जो है ये ओरिजिनेट हुआ था मैक्सिको में, साउथ अमेरिका में। अमेरिकन कॉटन की कॉटन की जो प्रजाति इंडिया में उगाई जाती हैं वो कौन कौन सी? एच फोर, महालक्ष्मी, जयलक्ष्मी, सुजाता। और लेटेस्ट वैरायटी जो कॉटन की उगाई जा रही है वो है N H fifty five, L D six nine four और प्रताप और तुराब। ठीक है, उसके बाद बेस्ट कॉटन फाइबर की लेंथ पाँच सेंटीमीटर से ज़्यादा होती है। कॉटन सीड में जो ऑयल पाया जाता है वो कितना है? Eighteen point five percent edible oil पाया जाता है कॉटन सीड में। कॉटन को जो है वाइट गोल्ड कहा जाता है महाराष्ट्र में। और कॉटन सीड केक जो है इसमें six percent nitrogen, three percent phosphorus और दो परसेंट पोटाश होता है।
अब आ जाएंगे हम लोग जूट पर। जूट जो है टिलेशी फैमिली का ये ब-, मतलब ये पौधा होता है। अफ्रीका और इंडिया जो है इसके ओरिजिन माने गए हैं। सेकंड मेजर क्रॉप है इंडिया में फाइब्रस क्रॉप में कॉटन के बाद। फाइबर जूट प्लांट से और मतलब ऑब्टेन कहाँ से किए जाते हैं? Under side of the bark of the stem, retting method से। रेटिंग मेथड जो एनसीईआरटी में गिवन है आपको पता होना चाहिए कि कॉटन जैसे ऑब्टेन किया जाता है, कॉटन के मतलब माफ़ कीजिएगा जूट जैसे निकाला जाता है जूट के पौधे से, उसको रेटिंग बोलते हैं। जूट को गोल्डन फाइबर कहा जाता है, ठीक। ये बहुत फर्टिलाइज सॉइल में उगता है फ्लड प्लेन्स में, और जहाँ पर नई सॉइल हर साल फ्लड लेके आ जाती है उसी में ये जूट उगता है। कॉफ़ी की बात कर लें तो अरब के लो-, अरब लोगों के द्वारा कॉफ़ी यहाँ पे इंट्रोड्यूस की गई थी सत्रहवीं सेंचुरी एडी में। भारत में बाबा दू-, बाबा बुदन हिल्स जो है चिकमंगलूर डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ पे इसको उगाया गया था, प्लांट किया गया था सबसे पहले। दो मेजर वैरायटी जो इंडिया में उगाई जाती हैं वो एक अरेबिया और रोबस्टा, ठीक। रोबस्टा टाइप कॉफ़ी जो है इंडिया में लार्जेस्ट एरिया में उगाई जाती है। एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर चाहिए 15 से 18 डिग्री सेंटीग्रेड, 150 से 250 सेंटीमीटर एवरेज रेनफॉल चाहिए, यानी कि एक अच्छी खासी रेनफॉल चाहिए होती है। और इसमें एल्टीट्यूड भी अच्छा होना चाहिए, यानी ऊंचाई पर लगाई जाती है कॉफ़ी क्रॉप। और 600 मीटर से 1600 मीटर अगर ऊंचाई है तो बेस्ट होता है। और इसमें ज़रा भी वाटर लॉगिंग नहीं होनी चाहिए क्योंकि फ्रॉस्ट बहुत हानिकारक होता है कॉफ़ी के लिए, ठीक। अरेबिया जो है ये बेस्ट हाईएस्ट क्वालिटी कॉफ़ी मानी जाती है, लेकिन ये पेस्ट और डिसीजेस को काफ़ी ज़्यादा ससेप्टेबल या सेंसिटिव होती है पेस्ट और डिसीजेस के लिए। आगे हम देखेंगे रबर जो है ये मेनली इक्वेटोरियल रीजन में ग्रो की जाती है, वार्म और सब ट्रॉपिकल एरियाज में स्पेशल कंडीशंस में। टेम्परेचर जो है पचहत-, अ, 25 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो मतलब ये भारत के, अ, जो इक्वेटोरियल क्लाइमेट वाले हिस्से होते हैं वहाँ पे उगाई जाती है। इक्वेटोरियल नहीं, सॉरी, मैरीटाइम में उगाई जाती है, क्योंकि आप देखेंगे केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, अंडमान निकोबार आइलैंड, गारो हिल्स जो मेघालय में है, ये कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पर टेम्परेचर बहुत वेरी नहीं करता, यानी कि जो गर्मी बहुत गर्म नहीं होती और सर्दी बहुत सर्द नहीं होती, वहाँ पे उगाया जाता है। हेनरी विलियम जो है उनको श्रेय दिया जाता है कि पहली बार इन्होंने, आ, ये इंडिया में लाए थे, ये ब्राज़ील से लेकर के यहाँ पर सीड को, आ, रबर की। Rubber farming in India was started by Lord Salisbury. तो इन दोनों का नाम ध्यान रख, मतलब ये कंट्री का नाम ध्यान रखिएगा, ब्राज़ील से आया था भारत में रबर और लॉर्ड सेलिसबरी जो है इन्होंने यहाँ पे स्टार्ट किया था इसको रबर प्लांटेशन। रबर प्लांट जो है हिली स्लॉप में ग्रो किया जाता है 300 मीटर से 700 मीटर की हाइट पर। रबर जो है ऑब्टेन किया जाता है लेटेक्स से, मिल्क ऑफ रबर ट्री से ऑब्टेन किया जाता है, इसको लेटेक्स बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, ये आ चुका है एग्जाम में। शुगर केन जो है ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल क्रॉप है, हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट में ग्रो करी जाती है, 31 से 27 डिग्री सेल्सियस को चाहिए होता है। रेनफॉल की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती, तो मॉडरेट रेनफॉल के इलाकों में भी ये उगाया जा सकता है। इरिगेशन की ज़रूरत होती है।
ठीक, और सभी का तरह की सॉइल्स में उगाया जा सकता है और इसमें कई सारे स्टेजेस होते हैं, इसमें मैनुअल लेबर की भी ज़रूरत होती है शुगर केन में। शुगर से केन से एसोसिएटेड मिसलेनियस फैक्ट जैसे टेम्परेचर इकतीस से सत्ताईस डिग्री, रेनफॉल पचहत्तर सेंटीमीटर से सौ सेंटीमीटर, सोइंग सीजन इसका होता है ऑटम में, अक्टूबर नवंबर, स्प्रिंग सीजन इसका होता है फरवरी मार्च, क्वांटिटी ऑफ सीड चालीस पैंतालीस थाउजेंड पीसेस और इससे चालीस से साठ कुंटल जो है गन्ना निकाला जा सकता है। Method of sugar cane sowing in India, level sowing ये मेथड फॉलो किया जाता है नॉर्थ इंडिया में। Low irrigated and light land sowing ये ड्रेन मेथड होता है। सीड ट्रीटमेंट इसमें मतलब एल्गी को, एल्गी से जो है सीड ट्रीटमेंट इसमें किया जाता है। शुगर केन मैच्योरिटी स्केल ये होता है सैक्रीमीटर, ठीक है, सैक्रीमीटर या रिफ्रैक्टोमीटर। और मैच्योर शुगर केन जूस मतलब मैच्योर शुगर केन में साठ से सत्तर परसेंट जूस होता है, बाकी वो बगास यानी कि खोई होती है। शुगर केन डिसाइज होती हैं रेड रॉट और शुगर केन पेस्ट होते हैं top shoot borers moth. General Hindi की तरफ आ जाते हैं हम लोग। यहाँ पर निर्भीक का हो जाता है भयभीत, ठीक है, और निर्लज्ज का हो जाएगा निर्मल का हो जाएगा मलिन, निर्माण का विनाश या फिर ध्वंस, निर्लज्ज का हो जाता है सलज्ज, निर्वचनीय का अनिर्वचनीय, निर्वाच्य का हो जाएगा निर्वाच्य, निश्चय का अनिश्चय, निश्चित का अनिश्चित, निषिद्ध का विहित। तो निषिद्ध का विहित भी होता है, आदिष्ट भी हो सकता है। निष्काम का हो जाएगा सकाम, निष्क्रिय का हो जाएगा सक्रिय, निष्ठा का अनिष्ठा, नीचे का ऊपर, नीति का अनीति, नीरस का सरस, ठीक। इसके बाद निरुजता का हो जाएगा रुग्णता और नूतन का पुरातन हो जाएगा, नेक का बद हो जाएगा, नेकनामी का बदनामी, ने, नेकी का बदी और नैसर्गिक का अनैसर्गिक या फिर कृत्रिम, न्याय का अन्याय, न्यायपूर्ण का अन्यायपूर्ण, न्यायी का अन्यायी, न्यून का अधिक, न्यूनतम का अधिकतम, पंडित का मूर्ख, पकड़ना का छोड़ना, पका का अधपका या फिर कच्चा और पक का अपक्व, पक्व का हो जाएगा अपक्व और विपक्ष का पक्ष हो जाएगा पक्षधर का विपक्षी, पक्षपात का तटस्था या फिर निष्पक्षता, पक्षपाती का हो जाएगा तटस्थ या फिर निष्पक्ष, पटु का हो जाएगा अपटु और पठित का हो जाएगा अपठित, पढ़ा लिखा का अनपढ़, बेपढ़ा या अंगूठा छाप, पतन का उत्थान, पदस्थ का अपदस्थ या पदच्युत, पद्य का गद्य, परकीय का स्वकीय, परतंत्र का स्वतंत्र, परमार्थ का स्वार्थ, पराजय का विजय और पराजय का अपराजय, परार्थ का स्वार्थ, परिग्राही का अपरिग्रही और परिचित का अपरिचित या अनजाना, परिच्छिन्न का अपरिच्छिन्न, परिणत का अपरिणत, परिणीत का अपरिणीत, परिपक्व का अपरिपक्व और परिपुष्ट का अपरिपुष्ट, परिमार्जित का अपरिमार्जित, परिमित का अपरिमित और परिवर्तनीय का अपरिवर्तनीय।
परिवर्तित का हो जाएगा अपरिवर्तित, परिश्रम का विश्राम, परिश्रमी का आलसी, और परिष्कृत का अपरिष्कृत, परिसीमित का अपरिसीमित, और परिहार्य का अपरिहार्य, परीक्षित का अपरीक्षित, परुष का यहाँ पे हो जाएगा अपरुष या फिर कोमल। परुष का मतलब कठोर होता है बेसिकली। परोक्ष का हो जाएगा अपरोक्ष या फिर प्रत्यक्ष, पर्याप्त का अपर्याप्त, पवित्र का अपवित्र या दूषित, पसंद का नापसंद या नापसंदगी। पहला का हो जाएगा पिछला या बाद वाला, पहले का पीछे बाद में, पाक का हो जाएगा नापाक, पाच्य का अपाच्य, पाठ्य का अपाठ्य, पात्र का अपात्र, पाना का खोना, पाप का पुण्य, पापी का निष्पाप या पुण्यवान या पुण्यशील, जो भी ऑप्शन में गिवन हो एक, पारदर्शी का अपारदर्शी और पार्थिव का अपार्थिव, पाश्चात्य का पूर्वीय, पौरत्स्य या पौर्व, पौर्वात्य, ये तीनों में से कोई एक आपको ऑप्शन में जरूर मिल जाएगा। पास का दूर, पुण्यवान का पापी और पुरस्कार का दंड, पुरस्कृत का दंडित और पुष्ट का अपुष्ट या फिर क्षीण, पुष्टि का अपुष्टि, पूत का अपूत, पूरा का अधूरा, पूरित का अपूरित। ठीक है, पूत का अपूत ही होता है, ध्यान रखिएगा। सपूत का कपूत होता है विलोम। पूरा का हो जाएगा अधूरा और उसके बाद पूर्ण का अपूर्ण या खाली या रिक्त, पूर्णता का अपूर्णता, पूर्णकालिक का अपूर्णकालिक। पूर्णकालिक की जगह अगर यहाँ पे अपूर्णकालिक की जगह अल्पकालिक दिया हो तो उसको भी लिख सकते हैं हम लोग। और पूर्व का हो जाएगा अपर, पश्चिम या पश्च, पूर्ववर्ती का परवर्ती या उत्तरवर्ती, पूर्वकालीन का उत्तरकालीन, पृथक का संयुक्त, पृथककरणीय का अपृथककरणीय, पेय का अपेय, पोषित का अपोषित, पौरुषेय का अपौरुषेय, प्रकट का प्रक्षन्न यानी छिपा हुआ, गुप्त अप्रकट, प्रकाशित का अप्रकाशित, प्रकृत का अप्रकृत, प्रकृतिस्थ का अप्रकृतिस्थ, प्रखर का मंद, प्रगति का विनाश, प्रगतिशील का अप्रगतिशील, दकियानुस रूढ़िवादी, प्रगल्भ का अप्रगल्भ, प्रचलित का अप्रचलित, प्रचारित का अप्रचारित, प्रचुर का अप्रचुर, प्रक्षन्न का अप्रक्षन्न, प्रकट या प्रत्यक्ष, प्रतिपन्न का अप्रतिपन्न, प्रतिबद्ध का अप्रतिबद्ध, प्रतिम का अप्रतिम और प्रतिष्ठा का अप्रतिष्ठा। प्रतिष्ठित का अप्रतिष्ठित, प्रत्यक्ष का अप्रत्यक्ष, प्रक्षन्न, गुप्त या अपरोक्ष, ये सभी हो जाएंगे। प्रत्यक्ष का यहाँ पर एक्चुअली आएगा परोक्ष, ठीक। प्रत्याशित का अप्रत्याशित, प्रथम का अंतिम, प्रधान प्रधान का गौण, प्रभावित का अप्रभावित, प्रभावी का अप्रभावी, निष्प्रभावी, प्रभाव शून्य, कोई भी एक आ जाएगा। प्रमाणित का अप्रमाणित, ये प्रणाद, अच्छा एक बात ध्यान रखिएगा, प्रमाणित भी हो सकता है और प्रमाणित भी, दोनों एक दूसरे के बदले आ सकते हैं, दोनों सही हैं, ठीक, दोनों सही है। इसके बाद प्रमुख का गौण हो जाएगा, प्रयुक्त का अप्रयुक्त हो जाएगा, प्रयोग का अप्रयोग हो जाएगा, प्रलय का सृष्टि हो जाएगा, प्रवर का अवर, प्रवृत्त का अप्रवृत्त, प्रवृत्ति का निवृत्ति हो जाएगा, प्रवेश का निकास, प्रशंसक का निंदक, प्रशंसनीय का अप्रशंसनीय, निंदनीय, प्रशंसा का निंदा, भर्त्सना, प्रशंसित का निंदित, प्रशस्त का अप्रशस्त, प्रशिक्षित का अप्रशिक्षित, प्रश्न का उत्तर, प्रसन्न का अप्रसन्न, खिन्न दुखी, प्रसन्नता का अप्रसन्नता, खेद दुख, प्रसम का अप्रसम और प्रसार का संकोच।
प्रसिद्ध का अप्रसिद्ध होता है, प्रस्तुत का अप्रस्तुत, प्रस्तुति का अप्रस्तुति, और प्रकृत का हो जाएगा अप, अप्रकृत या अप्राकृत, प्राकृतिक का अप्राकृतिक, अप्राकृतिक या फिर कृत्रिम, प्राचीन का अर्वाचीन या फिर नवीन, और प्रातः का साय, और प्राधिकृत का अप्राधिकृत, प्राप्त का अप्राप्त। करंट अफेयर में हम देखेंगे तीसरा इंडिया सेंट्रल एशिया डायलॉग हुआ था, न्यू दिल्ली में हुआ था, ठीक है, ये तीसरा था। और इसमें जो शामिल हुए थे देश वो कौन कौन से थे? कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और Uzbekistan. Twenty fourth national conference on e governance कहाँ पे हुई थी? हैदराबाद में, ठीक। और इसकी थीम थी India decade digital governance in a post pandemic world. BRICS Sherpa meeting ये हुई थी 2022 की, ये हुई थी जनवरी दो, मतलब ये जनवरी 2022 में हुई थी। आप जानते हैं 2022 में ब्रिक्स की चेयर चाइना के पास है, तो जितनी भी मीटिंग अब 2022 में होगी, चाहे फॉरेन मिनिस्टर्स की मीट हो जिसके बारे में लेखपाल में पूछा गया था, चाहे ये शेरपाओं की बैठक हो, इसमें जो हेड करेगा कंट्री वो कौन सा होगा? चाइना होगा। डावोस एजेंडा समिट 2022 ये हुई थी, ये कब हुई थी? 17 से 21 जनवरी तक चली थी। Davos agenda 2022 summit video conferencing के माध्यम से हुई थी। किंगडम ऑफ द वर्ल्ड इस बार इसकी थीम थी। Business summit on national edible oil oil palm mission ये हुआ था हैदराबाद में। दो दिवसीय South Asian consultative meeting global biodiversity framework पर ये न्यू दिल्ली में हुई थी, बस इतना ध्यान रखिएगा। इंडिया डिजिटल समिट ये वर्चुअल तौर पे हुई थी, internet and mobile association of India ने ऑर्गेनाइज किया था इसको, ठीक है। और यूएनएससी काउंटर टेररिज्म कमेटी की चेयर किसको मिली थी? भारत को मिली थी, ठीक है। United Nations Security Council anti terrorism committee का चेयर जो है दोबारा किसको मिली थी? भारत को। इससे पहले इंडिया इसको चेयर कर चुका है 2011-12 में। ये यूएनएससी में 15 मेंबर की एक कमेटी होती है और इसको 9-11 के टेररिस्ट अटैक के बाद इसको कंस्टिट्यूट किया गया था। तो 2022 में United Nation Security Council anti terrorism committee की चेयर किसके पास है? भारत के पास है, ध्यान रखिएगा। Third national conference of national police mission ये न्यू दिल्ली में हुई थी, ठीक है, महिपालपुर न्यू दिल्ली में। एक कोयला दर्पण पोर्टल यहाँ पे जारी किया गया था और इसमें की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स को इंक्लूड किया गया था कोल सेक्टर्स में, जिसको कॉमन पीपल भी देख सकते थे। एक रिपोर्ट आई थी banking on electric vehicles in India, इसको पब्लिश किया था नीति आयोग ने। बाकी कोई ज़्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है करंट अफेयर में स्क्रॉल कर दे रहा हूँ आपके लिए, मतलब इंपॉर्टेंट है लेकिन अब उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, ठीक। जिनको हाईलाइट किया उनको देख लेते हैं। जैसे 12 जनवरी 2022 को 25वां नेशनल यूथ फेस्टिवल पुडुचेरी में ऑर्गेनाइज किया गया था और ये आर ओ मेंस पेपर में पूछा भी गया था, ठीक है। ये 25वां था, उसमें शायद 21वां दे रखा था, तो एक स्टेटमेंट गलत हो रही थी वहाँ पे, ये हमने आपको बताया। इस फेस्टिवल की जो थीम थी वो क्या थी? सक्षम युवा सशक्त युवा। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने जो है दो डिजिटल सर्विस इनॉग्रेट की थी गुजरात हाई कोर्ट के लिए, एक थी जस्टिस क्लॉक और एक थी electronic payment of court fee, जनवरी 2022 की बात है।
इसके बाद आप जानते हैं कि अमर जवान ज्योति की जो फ्लेम है उसको नेशनल वॉर मेमोरियल में शिफ्ट किया गया था इंडिया गेट से हटा करके, ठीक है। रिपब्लिक डे से पहले ये काफ़ी चर्चा का विषय बना था, ऑपोजिशन ने काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया था इसको। केवड़िया रेलवे स्टेशन को रिनेम करके एकता नगर रेलवे स्टेशन नाम रखा गया था। उसके बाद डॉक प्राइम टेक नामक स्टार्टअप है, इसने इंडिया की पहली हेल्थ लॉकर इंटीग्रेट किया था इसको आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ। India first health locker integrated with Ayushman Bharat digital mission. Ayushman Bharat digital mission जो है अगस्त 2020 में शुरू किया गया था, ध्यान रखिएगा। 216 फीट ऊंची स्टैचू संत रामानुजाचार्य की, जिसको स्टैचू ऑफ इक्वलिटी बोला जा रहा है, 5 फरवरी 2022 को उनके एक हज़ारवीं बर्थ एनिवर्सरी मनाने के लिए हैदराबाद में पीएम मोदी जी ने इनॉग्रेट की थी इसको, ठीक। India first heli hub with all aviation facilities ये कहाँ पे सेटअप किया जा रहा है? गुड़गांव में, गुरुग्राम या फिर गुड़गांव में। यहीं पर जो है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का भी हेडक्वार्टर है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने 2021 का children's word of the year जो चूज किया था उसका नाम था एंग्जाइटी। इन्फिनिटी ब्रिज एक आइकॉनिक यहाँ पे इनॉग्रेट किया था दुबई यूएई ने ट्रैफिक कंट्रोल के लिए, ठीक है। ये है जनवरी 2022 में किसने इन्फिनिटी ब्रिज और मतलब ये इनॉग्रेट किया यूएई ने दुबई में। केरला में वाटर बर्ड सेंसस कराया गया था और एक स्मॉल हेडेड स्नेक यहाँ पे देखा गया था, हाइड्रोफिस ग्रेसेलिस इसको नाम दिया गया था। और एक एल्बिनो सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल जो सफ़ेद कलर का था इसको देखा गया था ओडिशा के भीतरकनिका नेशनल पार्क में, इसको श्वेता नाम दिया गया था। तो इस तरीके से रहा हमारा ये वाला मॉड्यूल। अब हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट मॉड्यूल में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।